खालो फ्रेंट अज मैं आपको दिखांगे कि आप किस तरह से स्लीक में यह सिलबर करर का यह कोटालेस को आप इसमें ऐटच करेंगे और यह पीछे से भी यह दिखाई नहीं देगा और इसके बॉटम में भी यह लेस्को आप किया analysis किया है इसके धामन में भी तो किस तरह से यह less को आप attach करेंगे और यह पीछे से भी नहीं दिखाई देगा तो यह मैं आपको दुसरे साइट में मैं इसको लगाके दिखाऊंगी तो पहले कूर्थी को wrong साइट में इसको पलट लेना है तो इसको पलट लेना है और hip तक इसमें fitting की सिला लगा लेना है और hip जहां पर आप slit बनाएंगे स्लीट के लिए कम से कम एक इंज का margin यहां पर रखना है तो मैं यहां पर 1.25 इंज का मैंने यहां पर मैंने margin रखा है अब इसके ऊपर यह 1.25 इंज मार्क करके यहां पर एक पूरा और इसके बॉटम में भी 1.25 इंची मैंने इसमें मार्जिन रखा है इस तरह से यह चारो इसके तीनों तरफ यह स्ट्रेट लाइन ड्रॉप कर लेना है और इसके उपर यह समुसा लेस बार ट्राइंगल लेस को इसके उपर रखना है और इसके राइट साइड अंदर क के तरफ रहेगा और थोड़ा सा भीदर से रखके इसके उपर सिलाई लगाना है तो यह इसका रॉंग साइड है और यह इसका राइट साइड है तो इसके सीधे साइड इसके नीचे रखना है कुर्ति के उपर रखना है और हिप की सिलाई जहां तक है उसके थोड़ा सा अं यह अंदर के तरफ रहेगा और इस तरह से रखके इस तरह से मैं दिखा रहे हूं इस तरह से रखके इसके उपर सिलाई करना है तो मैंने यह लाइन ड्रॉ किया है इसके उपर ही लेज को रखना है और सिलाई करना है इस तरह से लाइन को देखके इसके उपर यह लेज को रखना है और सिल लेना है जब बाटम में आएंगे तभी आप एक छोटा सा प्लीट बनाना है और फिर इसको घुमा लेना है घुमा के फिर इसके उपर सिलाई लगाना है फिर इसके दूसरे साइड में भी एक छोटा सा फोल्ड करके प्लीट देखके फिर इसको इसको फिर घुमा लेना है नमाके ये सिलाई पुड़ा उपर तक ले जाना है यहाँ पर भी हीप के सिलाई के थोड़ा सा अंदर के भीदर के तरफ इसको ले जाना है और सिलाई को लॉक करके लॉक कर लेना है अब जहाँ पर ये पहला सिलाई है इस तरह से फोल्ड करना है फोल्ड करके इसके उपर ये सिलाई को रखना है और यहाँ पर मैंने पहले पीन से मैं यहाँ पर सेट कर ले रही हूं अब पीन से भी सेट कर सकते हैं और डायरेक्ट सिलाई भी कर सकते हैं तो अब इसके उपर सिलाई कर लेना है तो ये सिलाई ट्राइंगल के उपर नहीं आना चाहिए जहाँ पर ये पहला सिलाई मैंने किया है उसके उपर ये दूसरा सिलाई करना है इस तरह से फोल्ड करके इसके उपर सिलाई लगा लेना है तो पहले सिलीट के एक साइड पूरे सिलाई लगा के पूरा नीचे अता कि इस सिलाई को ले जाना है और यहाँ पर थोड़ा सा ये पैब्रीक एक्स्ट्रा निकल गया है तो इसको मैं कट कर लूँगे अब फिर बॉटम में भी इस तरह से डबल फोल्ड करके इसके उपर सिलाई लगा लूँगे फिर बॉटम में सिलाई को कॉम्प्लिट करके इसके दूसरे साइड में भी इसी तरह से फोल्ड करके ये शिलाई को हीप तक ले जाना है तो इस तरह से इसके तीनों तरफ लिट को बना लेना है अब इसको पीछे के तरफ ये तीनों साइड इस तरह से दिखेगा इसको पीछे के तरफ इस तरह से पलट लेना है तो इस सिव इसका ट्राइंगे लिए दिखाई देगा और ये पूरा लेस अंदर के तरफ चला जाएगा अब मैंने दूसरा सिलाई जहाँ पर मैंने खतम किया तो महां से ही मैं सिलाई को स्टार्ट करूंगे और फिर इसको इस तरह से घुमा के इसके उपर एकदम लेस के ट्राइंगल के एकदम पास में ये सिलाई को लगा लूँगी तो जिस तरह से मैं दिखा रहे हूँ तो इस तरह से इसके उपर से लगा लेना है जिस तरह से लगा लेना है तो यह गोठा लेस आटाच होने के बाद यह इस तरह से दिखेगा तो यह बहुत फिनिशिंग के साथ यह लेस को आप इस तरह से आटाच कर सकते हैं और इसके जो दूसरे साइट में यहां पर मैं तूरपाई कर लूँगी अब यहां पर मेशिन से भी सिलाई कर सकते हैं तो मैं यहां पर तूरपाई करके इसको फिनिश कर लूँगी और पीछे से भी यह बहुत सुंदर इसका फिनिशिंग आया है तो फ्रेंड्स यह है इसका फाइनल लूप फ्रेंड्स आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिएगा कॉमेंट कीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सकाइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सकाइब कर दिजिएगा थैंक यू